हेलो पल्लवी जी, आज का क्वेश्चन बरेली से है निखिल का। उनका क्वेश्चन ये है कि उनकी पहली गर्लफ्रेंड ने उनके साथ शादी करने के लिए मना कर दिया था, उसका रीज़न था पैसा। और सेकंड गर्लफ्रेंड जब बनी, उन्होंने भी शादी करने के लिए मना कर दिया था, उसका रीज़न था कास्ट। तो इसके बारे में आप क्या सॉल्यूशन दे सकते हो?
ओके तुम एक काम करो, कुत्ती होती है ना कुत्ती कुत्ती पाल लो। एटलीस्ट कुत्ती तो वफादार होती है ना, कुत्ते, कुत्ती जो जानवर होते हैं, वो वफादार होते हैं। जो तुम्हारी गर्लफ्रेंड पैसों के लिए तुम्हें छोड़ के गई तो उससे बेटर तो कुत्ती है ना। कम से कम उतना खर्चा तुमने कुत्ती के पीछे किया होता, है ना, घर में कुत्ता पाला होता, उसके पीछे इतना खर्चा किया होता तो उसने तो तुम्हारे घर की रक्षा की होती, तुम्हारी रक्षा की होती, तुम्हारी फैमिली की रक्षा की होती। और दूसरी बात जो तुमने बोली कि दूसरी गर्लफ्रेंड कास्ट की वजह से छोड़ के चली गई तो ये सब बकवास है। क्योंकि अगर वो सच्चा प्यार करती तो कास्ट से कोई लेना देना नहीं, अगर सच्चा प्यार है तो। दूसरी बात, अगर सच्चा प्यार है तो पैसों से भी कोई लेना देना नहीं है। हाँ पैसा ज़रूरी है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि तू पैसा कमाएगा तो ही पैसा तो कोई भी इंसान कमाएगा ही ना, ऐसे थोड़ी है कि बिना पैसे का। लेकिन तो इससे अच्छा होता कि तुम कुत्ती ही पाल लेते हैं। पहली गर्लफ्रेंड तुम्हारी, फिर उसके बाद दो साल के बाद तुमने दूसरी गर्लफ्रेंड बनाई, तो बाईस साल की उम्र में यही यही करना है, कहाँ तक जाओगे मुझे ये बताओ पहले। ये अभी तुम्हारा समय है कि कुछ कर सकते हो तुम, है ना। ये जो टाइम होता है ना, ये टाइम पढ़ाई में, पढ़ाई के अलावा भी बहुत सारी तुम अच्छी जॉब भी कर सकते हो, लेकिन अगर तुम कॉलेज कर रहे हो तो तुम्हें कॉलेज पे पूरा फोकस करना चाहिए। ये गर्लफ्रेंड वर्लफ्रेंड क्या है, चूना लगा के चली गई ना। किसी भी इंसान को पहचानना हो ना तो उसको छोड़ दो बस, कि नहीं अब बस मेरे से नहीं होगा, मैं तुम्हारे पीछे खर्चा नहीं कर सकता, या बस अब मुझे नहीं नहीं रखना तुम्हारे साथ। उसके बाद उसके रंग ढंग तुम्हें दिखना शुरू हो जाएंगे। मुझे एक बात बताओ पहले तो, तुम्हें गर्लफ्रेंड क्यों चाहिए? गर्लफ्रेंड चाहिए क्यों? अगर बॉडी, फिजिकल बॉडी की ज़रूरत है, उसके लिए चाहिए तो वो तो पचास साल के भी तुम हो जाओगे ना, तो भी वो काम वासना ख़त्म नहीं होती। काम वासना, सेक्स की आग ऐसी है ना कि वो पचास साल, साठ साल के भी तुम हो जाओगे तो ख़त्म नहीं होगी। किसी इंसान को अगर कोई मिठाई बार बार एक बहुत सारी खिलाई जाए ना तो वो उब जाएगा, बोलेगा बस अब मुझे ये मिठाई कभी नहीं खानी। लेकिन सेक्स ऐसी चीज़ है, इसे जितना करोगे जितना करोगे, जितना इसमें अपना दिमाग घुसाओगे ना, उतना ही तुम्हें ज़्यादा होगा। पर ये इस, इसकी ये कभी शांत नहीं होता। सबसे पहले तो तुमने उसके पीछे अपना टाइम वेस्ट किया। दूसरी बात कि तुमने अपनी एनर्जी वेस्ट की उसके पीछे। ये एनर्जी वेस्ट ही है ना, तुमने उसके पीछे पैसा खर्च किया होगा, मेहनत करके तुम कहीं से भी तो लाए होंगे पैसे, वो पैसा तुमने खर्च किया, वो एनर्जी वेस्ट है। तुमने फ़ोन कॉल पे उससे बात की होगी घंटों घंटों, तो वो एनर्जी वेस्ट है। जितनी तुम ज़्यादा बात करते हो वो एनर्जी तुम्हारी सक करता है सामने वाला पर्सन। बट इसके लिए तुम्हें बहुत डीप में जाना पड़ेगा, ऐसे इतना इजीली नहीं पता चलेगा। और तीसरी बात, तुमने उससे फिजिकल रिलेशन रखा था, तो जो तुम्हारा वीर्य गया है उसमें कितनी ऊर्जा गई होगी, कभी सोचा है तुमने? ये जो एक जीव को जन्म दे सकता है, सोचो उसमें कितनी पावर होगी। तो तुम्हारी ओवरऑल सब जगह से तुम्हारी ऊर्जा नष्ट हो रही है, मतलब ये हुआ। तो इससे बेटर देन इतनी ऊर्जा तुम अपनी पढ़ाई में लगाओ। और दूसरी बात कि एक गॉड से कनेक्शन जुड़ना शुरू करो। कुछ I know कि तुम्हें टाइम नहीं मिलता होगा, लेकिन फिर भी जितना टाइम तुमने फ़ोन कॉल पे वेस्ट किया है ना उसके साथ, जैसे टाइम तब किया करते थे, वही टाइम अब निकाल के कुछ आध्यात्मिक बुक्स पढ़ो। मैं नहीं बोल रही हूँ कि मंदिर पे जाके सर पटको, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। बस कुछ आध्यात्मिक बुक्स पढ़ो, कुछ उसमें से कुछ चीज़ें नोटिस करो तो आपको आइडिया लग जाएगा। क्योंकि गॉड से कनेक्शन जैसे जुड़ेगा ना आपका, आपको रास्ते मिलने लगेंगे कि कौन फेक है, कौन रियल है। और उससे भी क्या लेना देना, आपको फोकस पहले अपने इस पे करना है, अपने स्टडी पे फोकस करो।
और अगर तुम्हारी बॉडी की ज़रूरत नहीं है तो फिर दूसरा यही हो सकता है कि तुम सारे दोस्त लोग जो तुम्हारे गर्लफ्रेंड बना रहे हैं, वो बोलते होंगे, यार, मेरी तो गर्लफ्रेंड है। और तुम सोचते होंगे कि, यार, मेरी ही नहीं है। इसके लिए तुम दिखावे के लिए बना रहे हो तो भी उसमें तुम्हारा ही सब वेस्ट जाएगा। वो जो दिखावा करते हैं ना, वही तुम्हें खड्डे में डालते हैं। इससे बेटर अपना रास्ता खुद चुनो। और जो तुम शादी की बात करते हो ना तो वो शादी का डिसीज़न अपने माँ बाप पे छोड़ दो कि वो तुम्हें कैसी लड़की से आई होप वो अच्छी लड़की चुनेंगे, क्योंकि उनको भी तो अपने बेटे को क्या पसंद है, क्या नहीं, उनको भी तो पता होगा ना। तो अपने माँ बाप पे ये डिसीज़न छोड़ दो और तुम ये सब फालतू की बातों से निकल के अपने स्टडी पे ध्यान दो और बहुत सारी एक्टिविटीज़ है है ना? स्पोर्ट्स है, क्रिकेट है, उन सब में ध्यान दो कुछ, क्योंकि अभी तुम्हारी जितनी ऊर्जा बचेगी वो सारी ऊर्जा तुम इसमें लगाओ। मुझे मालूम है कि सेक्स ऐसी चीज़ है कि ये समय जो है, जो बाईस तेईस साल की उम्र है तुम्हारी, इसमें बॉडी में कुछ कुछ रासायनिक प्रक्रिया होती है तो जो केमिकल्स होता है, वो एक केमिकल्स दूसरे केमिकल्स को अट्रैक्ट करता है, बस और कुछ भी नहीं है। और वो हो जाने के बाद तुम्हें अगर, तुम अगर ऐसा सोचते हो कि मैं सेक्स होने के बाद मुझे शांति मिलती है, तो ये शांति बस कुछ समय के लिए ही होती है, ये पूरे जीवन भर के लिए नहीं शांति है। इसके लिए पूरे अंदरूनी शांति अगर चाहिए ना तो गॉड से कनेक्शन जोड़ो, अपने आप को टाइम दो, खुद को टाइम दो, बैठो, सोचो, अपने अपने आप को टाइम दो, खुद के लिए सोचो, बहुत सारे चेंजेस आने लगेंगे। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि ये समय में लड़कियों के पीछे टाइम वेस्ट कर कर के कर कर के कर के, के पूरा अपना पढ़ाई पे भी ध्यान नहीं देते, उसमें उसका क्या जाएगा। वो मैंने बोला ना, उससे अच्छा कुत्ती पाल लो। उतने पैसों के अगर बिस्किट कुत्ती को खिलाए होते हैं ना यार, तो वो कुत्ती कितनी वफादार होती, कितना ख्याल रखती तुम्हारा। ये फालतू की लड़कियों के पीछे भागने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपना फोकस अपनी पढ़ाई पे रखो। ओके, आई होप आंसर तुम्हें मेरा समझ में आया हो।